प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज मैं लेके आई हूँ Divine Masculine की currentenergy, जो कि बहुत समय से बहुत डिटैच वाली एनर्जी में चल रहे हैं। हम ये नहीं कह सकते कि डिटैच हैं, क्योंकि शायद मैंने गलत वर्ड यूज़ किया है उनके लिए। एक्चुअली में वो साइलेंट एनर्जी में है और साइलेंट एनर्जी का मतलब है कि वो अपने आप में सर्चिंग मोड पे हैं। उनकी जो एनर्जी है राइट now बहुत ज़्यादा सर्च कर रही है। और जैसे कि मैं पिछले वीडियोस में बताई हूँ कि यहाँ पे DM and DF जो है सेल्फ सेंटर्ड एनर्जी में आ रहे हैं, यानी कि इनर रीयूनियन उनका हो रहा है, इनर मर्जिंग उनकी हो रही है। और जैसे ही इनर मर्जिंग होगी तो उनका थ्री डी लाइफ में रीयूनियन पॉसिबल हो जाएगा, यानी कि मैनिफेस्ट हो जाएगा। तो ऐसे ही जो जो यहाँ पे डीएम है, जो नो कांटेक्ट में है चाहे कांटेक्ट में है, एक्चुअली में उनके साथ में ना बहुत साइलेंट एनर्जी उनको फील हो रही है, जिसकी वजह से उनका जो माइंड में थॉट्स या कोई और भी चीज़ वो क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं। और ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो एनर्जी उनको अब चाहिए वो एनर्जी उनके अंदर अंदर ही अंदर उनके हार्ट चक्रा पे सिक्योर हो रही है या फिर कलेक्ट हो रही है, जिसके चलते उनकी जो अंदर जो हार्ट चक्रा है वो प्रॉपर तरीके से हील हो पाए एंड प्रॉपर तरीके से एक्टिवेट हो पाए, और जिसके वजह से ही वो अपनी सेल्फ कनेक्शन में आएँगे या फिर कह सकते हैं कि एक दूसरे के साथ वो मर्ज हो पाएँगे। क्योंकि जैसे कि आपने अब तक अपनी लाइफ में देखा, हमारी फैमिली ने बहुत मर्जिंग एनर्जी को फील कर पाई, बहुत सारे एक्सपीरियंस से गुजरी है काफ़ी समय से, लेकिन अब बारी है Divine Masculine की। तो Divine Masculine को भले ही इनडायरेक्टली नहीं पता कि वो इस जर्नी में है या नहीं, बट मतलब डायरेक्टली उनको नहीं पता, लेकिन इनडायरेक्टली उनकी जो एनर्जी है उस तरीके से काम कर रही है जिससे कि उनको अब आने वाले फ्यूचर में वो एनर्जी एक तरह से रीयूनियन में क्रिएट हो पाए। तो जिसके वजह से अब ये जो साइलेंट एनर्जी है ये उनको बहुत अच्छे से फील हो रही है। तो यहाँ पे हमारी फैमिली को थोड़ा सा देखने को मिल सकता है कि आप भी थोड़ा सा साइलेंट फील कर रही हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, थॉट्स जो हैं बहुत मिनिमम चल रहे हैं, यानी कि थॉट्स की जो एनर्जी जो बहुत पहले आपको ओवर थिंकिंग या ओवर रिएक्ट करने की जो प्रॉब्लम रहे होती थी वो अब नहीं हो रही होगी, बल्कि आप एक, एक ऐसी लाइफ को जी रहे होंगे कि जिसमें ना कुछ देखना, ना गाइडेंस के प्रति भागना, ना चैनलिंग के पीछे भागना, सिर्फ अपने आप में खाना पीना सोना, अपनी day to to day to day life को जीना एंड अपने आप में एंजॉय करना, इस एनर्जी को आप फील कर पा रहे होंगे। यानी कि सबसे ज़्यादा हमारी फैमिली को सोना, खाना पीना पसंद आ रहा है, यानी कि अब उनको लग रहा है कि अब थ्री डी लाइफ में जुड़ के थोड़ी सी अपनी एनर्जी को एक्सप्लोर किया जाए एंड अपनी एनर्जी पे फोकस किया जाए। और जिसका रीज़न है हमारे मैस्कुलिन, क्योंकि मैस्कुलिन की एनर्जी पूरी तरह से सिक्योर हो चुकी है, पूरी तरह से बैलेंस हो चुकी है। तो अब जो आउटकम निकल के आएगा आप दोनों की एनर्जी का, वो ये होगा कि आने वाले फ्यूचर में आप दोनों की एनर्जी पूरी तरह से क्रिएट होगी एंड आप दोनों की एनर्जी, जैसे कि मैंने पिछली वीडियोस में कहा, नहीं सुना है तो एक बार सुनिएगा, क्योंकि वो वो जो मैंने चैनलिंग की थी बहुत ही पावरफुल और बहुत ही यूनिक एनर्जी रही है वो।
क्योंकि मैंने कहा था कि डिवाइन आपको चूज़ करेंगे, तो ये समय है यानी कि यहाँ पे सभी सोल अपने आप को अव्वल नंबर लाने के लिए अपने इनर लेवल पे कोशिश कर रही है, अपने आप को बैलेंस कर रही है। और इसी तरह से जैसे जैसे उनकी एनर्जी इम्ब्रेस हो रही है वैसे वैसे डिवाइन अब उनको अपना पर्पस एंड उनको किसी न किसी की वजह से चूज़ कर लेंगे। हो सकता है कुछ लोगों को आपका जो कैरियर है वो थोड़ा चेंज करना पड़ जाए या चेंजिंग आ जाए आपके कैरियर में, या फिर जो कैरियर आप कर रहे हैं उसमें और डिफरेंट चीज़ें जो है ऐड हो जाए। तो आपको घबराना नहीं है, क्योंकि ये सारे जो ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में चल रहे हैं एक नए लेवल के लिए चल रहे हैं, क्योंकि आपको डिवाइन ने चूज़ किया है किसी और लेवल के लिए जा, ताकि आप उस लेवल पे पहुंच करके वो काम कर पाएँ जो डिवाइन आपसे करवाना चाहते हैं। तो I hope आपको ये चीज़ें क्लियर कर रही होंगी, आपको समझ में आ रहा होगा अपनी एनर्जी के लेवल का। और साथ में मैं बात करूँ फेमिनिन एंड मैस्कुलिन की एनर्जी को लेकर, यानी कि जो करंट एनर्जी राइट now चल रही है, जैसे कि एक एनर्जी मैं बता चुकी हूँ, साइलेंट जोन में आपको अच्छा लग रहा है, साइलेंट जोन आपको पसंद आ रहा है, ज़्यादा किसी से बातचीत या बहस करना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है, ना ही आप रिएक्ट करने की एनर्जी में हैं, क्योंकि रिएक्ट करना अब आपको लग रहा है कि ये बेफिजूल की एनर्जी को वेस्ट करना है। तो आप बिल्कुल शांत एंड पीसफुल एनर्जी में रहते हुए अपने कैरियर पे, अपने अपने पर्पस पे फोकस कर रहे हैं। इसके साथ साथ जैसे कि आपको कुछ ड्रीम्स ऐसे हैं जो डिफरेंट लेवल के आपको आ सकते हैं या आ रहे होंगे, यानी कि हो सकता है कि आपको ड्रीम में बहुत ज़्यादा स्नेक दिख रहे हों या या फिर आपको कोई भगवान दिख रहे हैं या फिर शिव शक्ति या कुछ ना कुछ ऐसी इमेज आपको लाइक दिख रही है जो पॉजिटिव पॉजिटिव साइन है। तो ये इन चीज़ों से आपको घबराना नहीं है। एक्चुअली में ये सारे जो साइन है आपको बता रहे हैं कि आपको अब किसी न किसी पर्पज़ के लिए चुना जाएगा, किसी न किसी चीज़ के लिए आपको प्रिपेयर किया जा रहा है। तो आपको एक्टिव रहना है, तो आपको प्रिपेयर रहना है, अपनी एनर्जी पे फोकस करते हुए, अपने आप को एनालाइज करते हुए आगे बढ़ते रहना है। बिल्कुल भी एनर्जी को डिस्ट्रैक्ट नहीं करना है। अगर आप आप हो सकता है कि आप मेडिटेशन वगैरह पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं तो भी नहीं घबराना है कि हम मेडिटेशन नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा क्यों, ये क्यों, तो इन चीज़ों से नहीं घबराना, क्योंकि ये सेल्फ टाइम आपको डिवाइन ने दिया है जहाँ पे आप अपनी एनर्जी को सिक्योर करें, अपनी एनर्जी को बैलेंस करें, ताकि आने वाला जो वन वन का पोर्टल है, यानी कि जो इलेवन आ रहा है हमारा पोर्टल, उसको लेकर के साथ में न्यू मून की एनर्जी जो कि बहुत ज़्यादा आपको सोल पर्पस से जोड़ेगी एंड आपके छुपे हुए टैलेंट को बाहर लेके आएगी एंड आपको इतना ज़्यादा सक्सेसफुल लाइफ को प्रोवाइड करेगी और साथ ही साथ में आपकी लाइफ में एक ऐसा नया डायरेक्शन या एक नई जॉब कैरियर कुछ ना कुछ ऐसा ऐड करेगी जिस पे चलते हुए आप बहुत लोगों की हेल्प करने वाले हैं, बहुत लोगों को हील करने वाले हैं एंड साथ ही साथ में आप अपनी पर्सनल लग्जरी लाइफ को भी हील करने वाले हैं। तो यानी कि आप दोनों ही तरीके से अपनी एनर्जी को हील करते हुए आप दोनों तरफ से बैलेंस को फील करेंगे। और जैसे ही आपकी लाइफ में ये चीज़ घटना शुरू हो जाए तो आप कंफर्म कर लेना कि अब आपका समय आ चुका है कि अब आप मैरिज रीयूनियन में आ जाएंगे। यानी कि जैसे ही आप अपनी लाइफ में स्टेबल हो जाएंगे, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाएंगे और आपको स्पिरिचुअल लेवल पे यानी कि इनर लेवल पे एंड आउटर लेवल पे दोनों पे आप बैलेंस आ जाए हो जाएंगे एंड दोनों चीज़ों में आप सक्सेसफुल अपने आप को देखते पाएंगे, या कि आपके अंदर की एनर्जी जो है बहुत पॉजिटिव एंड बहुत चार्मिंग एंड बहुत अनकंडीशनल एनर्जी आप फील करते हुए, साथ ही साथ में आपकी आउटर लाइफ जैसे कि बाहर के इन्वायरमेंट का जो सोल है वो सब आपको सपोर्ट करेंगे। साथ ही में आप अपने नए पर्पस से भी जुड़ेंगे या फिर पुराना पर्पस भी आपका चल रहा है तो उसमें भी कोई ना कोई नया चीज़ जुड़ने का बहुत ज़्यादा आसार रहेगा, ठीक है। तो ये चैनलिंग इन लोगों के लिए है जो कि अभी जो आपको ऐसा लग रहा है ना कि जैसे कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है, जैसे कि एकदम शांत अभी की एनर्जी आप बिल्कुल शांत फील कर रहे होंगे, यानी कोई हलचल नहीं है एनर्जी में, बिल्कुल शांत एंड स्मूथ एनर्जी चल रही है जिसमें कोई बवाल नहीं चल रहा है। तो ये बहुत अच्छी बात है आपके साथ ऐसा हो रहा है तो, क्योंकि ये एनर्जी बिल्कुल शांत एंड काम एंड पीस की है, क्योंकि यही टाइम है आपको आगे की एनर्जियों में लेके जाने का। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर समझ में आ रही हैं तो बिल्कुल इंजॉय कीजिए इस, इस एनर्जी को, अपने साथ क्रिएट कीजिए एंड अपने आप से जुड़े रहिए। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है अभी के टाइम में। तो अपने आप से जुड़े रहिए, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए और किसी भी चीज़ को लेकर के भागिए मत, यानी कि उसके पीछे मत भागिए, सिर्फ अपने आप में फोकस रहिए। तो या ये है आपके लिए छोटी सी एंड स्वीट सी चैनलिंग। I hope आपको समझ में आई होगी। अगर आपको रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। साथ में मेरे नए वर्कशॉप शुरू हो रहे हैं। एक तो हो रहा है एंजल वर्कशॉप हीलिंग, जिसमें आप सीखेंगे, लर्न में कराऊंगी एंजल से कैसे कनेक्ट होना है एंड उनके साथ कनेक्ट होकर आप अपने आप को एंड लोगों को कैसे हील कर सकते हैं। साथ में मेरा रेकी क्लासेस वर्कशॉप शुरू हो रहा है, जिसमें फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड तीनों का लेवल शुरू होने वाला है, जिस जिसकी भी क्लासेस अब शुरू होने ही वाली हैं। नेक्स्ट मतलब कि मैंने एक और चीज़ रखा है कि अगर आप चाहते हैं अपनी डेट डेट ऑफ बर्थ से अपनी चीज़ों के बारे में जानना, पास्ट लाइफ के बारे में जानना एंड आपके जो कैरियर के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो आपके कुंडली चार्ट में पूरा लिखा है कि आप किस कैरियर की तरफ जाएंगे तो आपको सक्सेस मिलेगा। तो love life, career and health wise पे अगर आप जानना चाहते हैं तो छोटी सी एक रीडिंग उसमें मैं करूँगी, मतलब बहुत एक नॉर्मल मतलब ऑफ़र है, ज़्यादा हाई कॉस्ट मैंने उसमें नहीं रखा है, तो वो भी आप अगर करवाना चाहें तो करवा सकते हैं। वो बहुत जल्द मैं पोस्ट में डाल दूँगी। अगर ये वर्कशॉप आप जुड़ना चाहते हैं इन वर्कशॉप से तो डेफिनेटली आप जुड़िए। और रेकी हीलिंग का बहुत लोग बहुत कॉस्टली रखते हैं, साठ सत्तर के समथिंग रखते हैं, लेकिन मेरा इससे बहुत कम अमाउंट है, तो आप चाहें तो कर सकते हैं। और एक बात और बता दूं कि रेकी वर्कशॉप में सिर्फ मैं दस स्टूडेंट ही रखूँगी, इससे ज़्यादा मैं आगे नहीं लेके जाऊँगी, क्योंकि जिसमें हम जिसे हम कहते हैं शक्तिपात करना या उनको एनर्जी, अपनी एनर्जी देखे उनके अंदर की लाइट को एक्टिवेट करना, यानी थर्ड आई पे वो जो होता है ना कि एक गुरु जो है उनको लाइट देता है ताकि वो, वो उस एनर्जी को बढ़ा के फिर आगे लेके जाए। तो वो मैं ज़्यादा लोगों तक नहीं दे पाऊँगी, इसीलिए मैंने दस स्टूडेंट का रखा है। तो जिसका भी मन हो या देखते हैं लक बाई चांस किसका होता है, तो ओनली मैं दस लोगों को ही रखूँगी। तो जिसके ऑफरिंग यानी कि जिसका होता है ना ज्वाइनिंग टाइमिंग अभी से शुरू हो चुका है, तो जिसको भी ज्वाइन करना है आप कर सकते हैं। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। इसी के साथ बाय बाय।